Hello students, how are you? I hope you are fit and fine at your home and doing your homework regularly. Students, today we start chapter 11 according to new book and chapter 12 according to old book. जो भी विदार थी, जो भी उसके पास book है, वो अपनी open करके lesson को ध्यान से समझेंगे और वीडियो को ध्यान से सुनेंगे. Lesson Name is Building, Painting and Books. तो यहां हम buildings के बारे में, जो पुरानी हमारी इमारते हैं, या उन इमारतों पर बनी भी जो painting है, चित्तरकारी हैं, या जो हमें old books मिलती हैं, उनके बारे में यहां पर हम अरीडिकरेंगे. तो यहां एक चोटा example लेते हैं, मरुद सामी, यह जो picture दिखाईगी है एक लड़के की, तो यह मरुद सामी है, जो iron pillar देखने के लिए गया हुआ है. आपको पहले दिखाए दे रहा है, यह handicapped है. तो मरुद सामी क्या है, was so excited, बहुत ही खुश था, his brother had propelled his wheelchair along the dusty stony paths past towering कुतुमिनार and up the metal ramp. जो उसके भाई जी थी, वो उसको भील चेर पर बिठा कर, dusty रास्ते से stone, पत्त्री ले रास्ते से उत्तेवे कहां पर ले गए, जो कुतुमिनार है, वहां पर ले जाते हैं, उसके सामने एक iron pillar है, उसको दिखाने के लिए वहां पर लेके गया, उसको देकर वो बहुत ही हो रहा था, किसको मरूत सामने को, तो अब हम iron pillar के बारे में यहां read करेंगे, यह metallurgy के बारे में देखते हैं, metallurgy जो metal का परियोग करना, time to time, कौन से metal का परियोग ज्यादा किया गया, जैसे यह ancient Indian metallurgist made major contribution to the metallurgical history of the world, तो world की जो history है, धातों से related, उसके जो हमारे प्राचिन भारती है, धातों का प्रियोग किया जा रहा है, उनका major contribution है, सहयोग है, हमारे जो धातों का जिसने पता लगाया है, उनका सबसे ज़्यादा सहयोग है, आर्जो लोजिस्ट हैं जो, जिनके दवारा बहुत ज़्यादा हमारी our past के बारे में जानकारी कर्थे करने की, वो जा अंदर जो knowledge थी, वो किस की थी, copper दात्तु के बारे में ज्यादा knowledge थी उनको, even manufacturing bronze by mixing उसके बाद, पहले किस को प्रियोग किया गया, copper metal लगा, उसके बाद copper प्लस तीन, copper प्लस तीन को मिला के, क्या बना गया, ब्रोंज बनाया गया, copper रोटीन को मिला के आपस में bronze बनाया गया, काश्य, जिसको काश्य है, bronze age के नाम से हम जानते हैं, तो bronze age के बाद iron age, यानि बाहरत में लोहे का प्रियोग किया गया, और India produce highly advanced type of iron fol, बाद के अंदर बहुत अच्छे iron का यूज किया जाता था, iron की वस् उसी का example यहां देखते हैं, कि इंडिया के अंदर जो iron pillar है, वो कितना अच्छा है, कितने टाइम पहले से लगाया गया है, और उसके अंदर क्या qualities है, तो iron pillar के बारे में हम यहां बात करते हैं, iron pillar at महरोली, डैली के अंदर एक स्थान है महरोली, वहां परस्तित है, इस रिमा of iron 7.2 meter high, यह iron से बनाया गया है, इसकी height 7.2 है, इसका weight 3 ton लगबग है, इसका weight 3 ton लगबग है, यह पंदरा सो साल पहले बना गया था, यह हमें कैसे पता चला, क्योंकि we know that date, because हम इसकी time को कैसे जानते हैं, there is an inscription, क्योंकि उसमें एक अभिलेक मिला है, पत्थरों के ऊपर कु था उस time, इस time यह पिलर बनाया गया, उसका जो सासा का नाम था यह चंदर था, तो यह चंदर गुप्त मोरी है, यह चंदर गुप्त हो सकते हैं, तो यह चंदर गुप्त है, गुप्त density से related, what is amazing is the fact, सबसे ज्यादा amazing है यह fact, that the pillar has not trusted, यह सबसे हरान करने वाली बात है, कि अच्छी quality का था, कि उसको धीरे से चंग नहीं लगता, जैसे कि आजकल हम जो iron यूज कर रहे हैं, तो उसको जंग जल्दी लग जाता है, building in bricks and stocks, जो इमारते इंटों के और पत्रों की बनाई जाती थी, उनके बारे में हम यहां देखते हैं, skill of our craft person, यनकी जो iron metallic से iron की बनाने वाले थे, कुशल कारीगर थे, तो यहां हम craft person की बात करते हैं, जो building बनाने में भी क्या थी, कुशल कारीगरी रखते थे, that have survived, जो लंबे समय तक बनी रह सकती थी, building ऐसी वारतों को बनाते थे, जो लंबे समय तक खड़ी रहती थी, such as stoop, उनमें से एक stoop का example हम यहां देखते हैं, stoop, word stoop mean amounts, जिसको हम तीला भी कह सकते हैं, इसका आर्थ होता है, stoop का मिन तीला, while there are several kinds of stoop, कई परकार के stoop यहां मिलते हैं, round भी हैं, tall भी हैं, big हैं, small हैं, these have certain common features, जिसके कुछ से मुख्य विशेस्ता हैं, generally there is a small box, अभी stoop है, stoop के अंदर bodily remains such as teeth, bonds and acids, तो कई बार यह माना जाता है, कि उस box के अंदर क्या रखा जाता है, जो मरने के बाद व्यक्ति के, क्या बसते हैं, teeth, bonds या acids, उनको यहां रखा जाता है, तो बुद्ध है फोलोवर, तो यह हम सोचते हैं, जो भी बोध religion से related बनाय जाते थे, तो बोध धरम के ज आख को, हड़ियों को, teeth को इसमें रखा जाता है, और उसके उपर, बाद में, क्या बनाया जाता है, स्तूप बनाया जाता है, जैसे हम बगवान की मूर्ती रखते हैं, तो वो बिल्कुल सेंटर में रखी जाती है, ऐसे ही यह स्तूप के अंदर, जो डिबबा है, वो वहां रखा जाता है, समझ में आगया होगा बटा, as well as precious stone, और उसके साथ साथ, इनके साथ साथ, bone teeth, ashes के साथ साथ, कुछ दूसरी वस्तूएं भी इसमें रखी जाते हैं, precious stone, squints, पत्थर और सिख्य भी इसमें रखे जाते हैं, ओके, the box known as a rally casket, तो box को धतु मंजूसा के नाम से भी जाना जाता है, यह ध्यान रखना, इसको cover किया जाता था, जैसे कि यह स्टूप हो गया, तो यह जो इसका center है, यहाँ पर box रखा है, box के उपर मीटी डाली, मीटी के उपर इटों को से cover कर दिया, इसके बाद उसको तिला इस तरह से बना दिया गा था, यह था, back brick was added on the top और फिर जो top होता है, उपरी सीरा होता है, उस पर इटों का round बना दिया जाता था, जोल बना जाता था, dome-like structure, उसमें dome की तरह structure बना दिया जाता था, गुलाई से उपर से, ऐसे, covered with crab stone strap, उसके बाद उस पर पथरों को काट कर लगाया जाता था, करब कर के लगाया जाता था open a path, अभी से के 4th, stoope के 4th, स्टूप के 4th तरफ एक रास्टा छोड़ा जाता था, जिस रास्ते को पर्ध्ष्नापत के नाम से जाना जाता था, यह जैसे भी, स्टूप है, इसके 4th तरफ, ऐसे round, बीच में क्या है, यह stoopटीला है, 2nd से 4th round लगाने के लिए यह लगाया जो गेटवे होता है उसके बीच में अंदर जाने का भी रास्ता लगा जाता है जो भगत होते हैं स्टूप के चारों तरफ राउंड लगाते हैं इने क्लोकवाइज कौन से क्लोकवाइज में ऐसे जो गड़ी चलते हैं अमारी दिवार गड़ी वन टू थ्री ऐसे ही वुरांड लगाते हैं मारा के डिवर्शन ये भगति का एक सीन है माना जाता है बोथ रेलिंग एन गेटवे आवर ओपन डेकोरेटेड़ वे जो रेलिंग लगाई जाती थी या जो गेटवे दवार बनाया जाता स्टूप का उसको डेकोरेटेड किया जाता था सजा जाता था किसे मुर्तियों से जो चित्रकारी होती थी उससे पाइंड अमरावती हम मैप में देखेंगे 105 पेजबे पिछले चेप्टर में तो वहां अमरावती यह हमारे आंदरपरदेश के आसपास है गाज का जो आंदरपरदेश है उसकी कैपिटल है उसके देकोरेटिंग दस तूप वर मेड़ अबाउट 2000 यह दो हजार साल पहले बने इस तूप को सजाने के लिए पत्थरों को बहुत अच्छे डिजाइन में पत्थरों को के ऊपर बहुत अच्छा डिजाइन बनाया गया था अधर बिल्डिंग्स वर वोलोड्स जूसरी जो ब जो चट्टानों को काटकर केवस बनाय जाती थी गुफाएं बनाय जाती थी गुफाओं के अंदर बहुत अच्छी मूर्दियाओं चित्रों से सजाया जाता था कुछ जो पहले हिंदू टेंपल बनाय गए थे स्टार्टिंग में आलसो विरुल टैर्ट इस राइम उससे में पर बनाय गए थे डैटीज सच आज विष्णू तो उसमें जो बगवान की पूजा की जाती थी वह विष्णू थे सीव बगवान थे दुर्गामाता थी वर पर ऑगवान की मुर्ति रखी जाती ति इसको बोलते है गरब गरे टेंडू के बीच में सेंटर में जिस भी बगवान की मुर्ती रखी जाती ति विहर हिमीज ओव दा चीप देटी और उन्सव परतिमा को मुखे जो मुर्ति होतिय है वहान को रिखा जाता है अड़ गरब तो भगवान की मुर्थी के सामने हम पूजा पाठे करते हैं तो यह सब बाते हम हम इंदु टेमपल और जो बोधर धरम से रिलेटीड स्टूप थे उनके बारे में यह जो स्टूप यहां दिखाई यह स्टूप है हमारा सांची के स्टूप जिसको बोलते हैं सांची के बहुत कई सालों तक इसका बनने का काम चलता रहा कई सब्सक्राइब तो इस तूप की इटों का जो परियोग है वह सायद असोग जो मान एम्परर थे से उस के जमाने के टाइम का जो डियान पता लगा गया है इसकी जो रेलिंग है यह जो इंट्री जेयर गेट है रेलिंग सेulars यह equal दूरिजिट दा टाइम ओफ लेटर आखे बाद जो सासद अजी की रहा कि अ Hospcolm के सीट नेंक्ट पर्देश सब्सक्राइब यह कि अध면 का उठर बाम्द चनाची का सिद्था उठ्वड परदेश के मंदर इसका नाम है भीतर गाओं, गाओं के अंदर, बूल्ड अबाउट 1500 येर अगो, जिस टाइम का वो हमने सथुड के बारे में रीड किया था, तो उसी टाइम ये मंदिर का बनाया गया था, तो इस मंदिर के अंदर, एंद वाज बेक्ट ब्रीक्स एंड स्टोन, तो ये इटों से और पत्रों से बना गया है, और जो टोप में ये वाला इसकी बात कर रहे हैं, ये मोनोलिथिक स्टेमपल के बारे में, महाबली पुरम, महाबली पुरम टेमपल है ये, और इसके बारे में है, इस ओफ दीज तो इसमें क्या बतायागा है नीचे से बनी इमारतों में नीचे से इतों की एक एक तहज ओड़ते वे उपर के ओर दे जाते हैं जबकि चटान को काट कर जो मंदर बनाए जाते थे वो पत्थर काटने वाले उपर से नीचे के करम बनाते हैं अभी हां समझने की बात है एक चटान है चटान को उपर से काटते वे आएंगे नीचे से नीचे से खोच सकते हैं तो उपर से काटते हैं डिजैन बनाते आयते हैं लेकिन जो इंटों से टेंपल बनाए जाते हैं वो नीचे इस परकार इंटों से उसको हम बनाते हुए उपर की तरफ जाते हैं तो यह बता गया है कि इंटों से बने वे मंदर के जैसे दिवार बनते हैं यह तो दिवार बाल इंटों का तो हम समझ से लेकिन जो चटान को काट कर बना जा तो उपर से उसका डिजैन तयार करती वे उसको तयार करते थी ओके यह बता गया है तो यहां जो हम नीचे यहां देख रहे हैं यह दुर्गा टेंपल दिखाया गया है एहुल में आपने जो पीछे पड़ा था किसकी कैपिटल थी एहुल पारे में रीड किया था तो उसमें हमने अच्छी तरह से आपको समझा था लेकिन यह जो टेंपल है यह साउच साइड का टेंपल है दुर्गा माता का यहां देखते हैं ओपन एज भीतर गाउं टाउन टावर सोरी नोन एज दा सिखर तो टेंपल में सबसे उपर का जो पा डोसकीि उसको टोप बोलते हैं शिकर जिसको बोलते हैं बिल्डिंग सिखर रिक्वाइड केर फुली प्लानिंग जो बिल्डिंग बनाया प्लान आ मंदर के अंदर एक बनाया जाता था जहां पर पूजा पाठ करने वाले भगर जन होते हैं वह इकठे होकर वहां पर पूजा करते ते जिसको सब आए असेंबली कर सकते हैं फाइन महाबली पुर्म और एहोल मैप में हम ने क्या जैसे पिछले चप्टर के भी बने बता है एहोल और महाबली पुर्म को आपने मैप में देखना है सेहर के अंदर सबसे अच्छे पत्थरों का परियोग करके मंदिर बनाये गए थे सम और यहां कुछ मंदर दिखाए गए हैं जैसे दुर्गामाता का मंदिर और उपर यह माबली पुर्म का मंदिर अब हम देखते हैं सबसे ज्यादा खर्चिला मामला और अब संटर्धा यह एक व्यंड्य पालटी का स्टोन करिजना पड़ता था यह दो आपने सबसे यह क्षीक्वालिटी स्टोन मनिर घंट स्टर्धाना पड़ता था यह पता करेंदम पड़ता है पड़ता था क्यारी एंड ट्रांस्पोर्ट तो दा प्लेस देट वाजोफन केरफ़ली चूज फोर दा न्यू बिल्डिंग तो उस थान को चूज करना पड़ता था जहां पर नया मंदिर बनवाना है नई बिल्डिंग बनवानी है तो पहले सबसे पहले पत्थरों को स्लेक् जो रफ पत्थर होते थे उनको कारण चाट करके तरास करके अच्छी तरह से उनको डीवारर में चोक्त बनाए जाती थी खंबेव तयार किया जाते थे, फर्स या छत के लिए उनका आकार बनाया जाता था, उनको डिजाइन में तयार किया जाता था, इस फ्लोर के लिए, सैलिंग के लिए, and then these had to be placed in a precisely the right position, उसके तयार हो जाने के बाद, सही स्थान पर उनको लगाया जाता था, यह था, टेमपल स्थूप का बनाना, जैसे यह है, पूरी चटान को काट कर, दिखाई देर अगा, यह चटान काट कर डिजाइन तियार किये गए है, पूरी एक ही चटान है यह, इसके पार्ट बनाए गए है, अंदर गूफाय की तरह पार्ट बनाए गए है, तो यह जैन मोनस्ट्री है, य जो चत्तानी एरिया सा चत्तानी सेतय को काठ कर बनाए गई है इंट्रेंस टूदा रूम के अंदर जाने का रास्ता बना गा है जेन मोंक्स लिवर्ट यहांके जो जेन सादू होते थे यहां आते थे और मेडिटेशन करते थे इन वड़ वेज इस केव सोन अडिफ्रेंट्स तो इस परकाल से हमने देखा एक नीचे यह दिखाएगी एक अकरती यहां पर एक स्क्लेप्चर प्रोंदा नेशनल म्यूजियम यह जो मूर्तिक कार होते हैं मूर्तिका सीतर दिखा गया इसमें नेशनल म काटने का तोड़ने का काम कर रहे हैं या खुदाए करने काका म कर रहे हैं have जो राजा या रानिया होते थे वो पैसा खर्च करते थे वो अपने खजाने से टूपे दा क्राफ्ट परसन जो कुशल कारिगार होते थे उनको देते थे पैसा और उनको ये सुन्दर मंदर या इमार्त बनाने के लिए पैसा दिया जाता था वहन devotee come to visit the temples और स्टूप जब वो भगत मंदिर में या स्टूप में आते हैं ते ओफन ब्रोट गिफ्ट तो भगत मंदिर में क्या लाते हैं गिफ्ट लाते हैं which were used to decorate the building जिसका परियोग building को सजाने के लिए किया गया था for example association of every workers जो हाथी के दात का दिजाइन बनाने के वरकर्स थे paid for one of the beautiful gateway सांची तो जो हाथी के दात बनाने वाले काम करने वाले जो कारीगर थे उन्होंने सांची के स्टूप के अंदर एक अच्छा प्रवेश द्वार बनाया गया है तो उन्होंने जो सर्मिकों का संग था उन् कि राजा-रानी के साथ साथ व्यापारी अगयरा होते थे वो भी कई बर अपना दान देते थे अमंग्द आवधर हूप एडब फोर डैकोरेशं दूसरे जो हते थे, जो मन्दर याश्तुप की डैकोरेशन के लिए भी पैसा देते थे, वो मर्चेंट होते थे, फार्मर होते थे, गार्लेंड मेकर, माला बनाइन वाले, परफिमर होते थे, समित होते थे, आंडर्ड ओफ मैंस, हैनि कि लोहर का काम करने वाला इस्तर बनाने वाला माला बनाने वाले व्यापारी किसान सभी आदमी और और तीस में सामिल होते थे who are known only by their names which were inscribed on pillar तो जो व्यक्ति अपना नाम उन पत्थरों पर खुदुआना चाता था तो वो वहाँ पर दान देता था तो उनके नाम कहां लिख आ जाते थे pillar पर, railing पर, wall, दिवारों पर भी, सतंबों पर भी so when you get a chance to visit any of this building अगर आपको कभी chance मिले इस परकार के building देखने का remember how several hundred of people probably work to construct and decorate तो आपको याद रखना है या उसके उपर जितने नाम लिखे होते हैं वो पढ़ने आप चाहिए कि कितने व्यक्तियों ने दान दिया है या इसके निर्माण में योगदान दिया है next है painting painting जैसे कि हम यहाँ एजन्ता का एक्जाम पर ले रहे हैं जैसे के अंदर यह भी हमने मैप 7 में देखना है यह इस लेसन के अंदर ने पिछले लेसन के अंदर एबिटा में बार पीछे नहीं जा सकती तो आप अपनी भूक में आप पीछे जा सकते हैं और वहाँ पर एजन्ता को सर्च करें डिस इस इस प्लेस वेर सेवरल केस वर हो आप डालो आट ओफ दाहिल ओवर सेंच्विरी तो यहां पर हम अजयंता की जो गुफाएं हैं महारास्टर के अंदर आप अजयंता को सर्च करेंगे इसमें आप देखेंगे कि पहाडों में सेकडों सालों के दोरान कई गुफाएं खोर दी गई थी जो अभी मैंने बता कि पाड़ों को काट कर जो गुफाय बनाए जाती थी, कई सेंच्वरी लगती थी, सदियां लगती थी, most of these were monasteries for Buddhist monks, जो Buddhist religion से related भिक्सु हैं, उनके लिए ये monasteries बनाए गई थी, जिसको बोल सकते विहार, monastery विहार, मठ जिसको अंबोर सकते हैं, बोद मठ, तो ये monastery बनाए गई थी, them were decorated with the painting, तो वह सजाय गया उसको painting के द्वारा, here are some example, तो यहां हम कुछ example देखते हैं कि कैसे उसको सजाय गया है, as the cave of the dark inside, क्योंकि हमें पता है कि cave के अंदर क्या होता अंदीरा होता है, most of these painting were done in the light of the torch, तो उस समय जो torch वगएरा होती थी, उसकी रोषनी में ही उन्होंने वो चित्रकारी कर रखिया, जो कारीगर होते थे, कारीगरों के द्वारा torch की रोषनी में ही कारीगरी की गई है, colors which are vivid even after 1500 years, 1500 साल पहले जो color उन चित्रों में भरने के रिए यूज किये गए है, वर मीड प्लांट और मिनरल, तो जो पोधों से और मिनरल से जो mix करके, जो color बनाया जाता था उसका प्रियोग किया गया है, तो यह ध्यान रखना है गी, जो monestries हैं, उनमें जो color यूज किया गया है, वो किस से बनता है, प्लांट और मिनरल से, आर्टिस्ट वो किरियेट इस प्लैंडिड वर्क ओफ आर्ट रिमेन अन्नौन, तो इस परकार के जो कारीगर होते थे, इस परकार की जो मूर्तियां बनाते थे, चित्तर कारी बनाते थे, वो कार आज भी गया थे, उनके बारे में हमें पता नहीं है, क्योंकि उसके उपर इसका कोई नाम नहीं लिखा गया था, जो painting की जाती थी, painting का कोई नाम नहीं होता था, बलकि जो बनाने वाले होते कारीगर होते थे उनका नाम, ये painting की गई है, गुफाओं के अंदर, ये भी painting की गई है, गुफाओं के अंदर, तो ये ध्यान देना है, ओके बाटा, आज हम इतना ही करते हैं, वीडियो को ध्यान से सुनना है, समझना है, ओके थेंक यू,